हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अभिनव, आप देख रहे हैं गाइस powerslamTv. तो गाइस आज की वीडियो में wwe smackdown की बात करने वाले हैं, क्या क्या इस शो में हुआ और कौन सी मस्त चीज़ें हुई हैं। तो बने रहो वीडियो के साथ, और जो नए बंदे आए यार सब्सक्राइब कर दो मेरे चैनल को ऐसी बेस्ट वीडियो देखने के लिए और लेटेस्ट wwe news को पाने के लिए। तो गाइस सबसे पहले smackdown की शुरुआत होती है ग्रेसन वॉलर शो के साथ, और इस शो में आए होते हैं हमारे Rey mysterio अपनी यूनाइटेड स्टेट चैंपियनशिप के साथ, और उनके साथ होते हैं सैंटोस एस्कोबार। और गाइस ग्रेसन वॉलर भड़काने की कोशिश कर रहे होते हैं Rey mysterio को और सैंटोस एस्कोबार को आपस में, कहते हैं कि ये Rey mysterio ने तुमसे चैंपियनशिप ले ली, तुम्हारा मौका ले लिया, ये वो, तो ऐसा कुछ कहते हैं। और सैंटोस एस्कोबार उनको ही बोलने लग जाते हैं ग्रेसन वॉलर को कि ऐसा कुछ नहीं है भाई। बीच में आ जाते हैं ऑस्टिन थ्योरी। ऑस्टिन थ्योरी आके कहते हैं कि Rey mysterio ने चीटिंग से मेरे से चैंपियनशिप ली है, क्योंकि मेरा मैच तो सैंटोस एस्कोबार के साथ था और Rey mysterio बीच में आके मेरे से चैंपियनशिप ले गया, तो ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है। वो एडम पीरस को कहते हैं मेरे को मेरी चैंपियनशिप वापस चाहिए। और उनके साथ आ जाते हैं भाई la knight. और गाइज la knight को इतना तकड़ा चैंट और पॉप मिलता है भाई, मतलब किसी और सुपरस्टार को नहीं मिलता, Roman reigns को भी नहीं मिलता इतना तगड़ा। और फिर गाइज la knight कहते हैं कि भाई तेरे को चैंपियनशिप चाहिए, वो ठीक है तेरे से चैंपियनशिप ले ली उसने, क्योंकि तू तीन महीने में तो एक बार डिफेंड करता अपनी चैंपियनशिप को, अगर तेरे को इतना ही ज़्यादा है चैंपियनशिप का तो तू मेरे साथ एक मैच कर ले, और अगर तू जीत गया तो मैं तेरे को चैंपियनशिप का मौका दिला दूंगा, ऐसा कहते हैं वो। और एडम पीरस ने इनका मैच बना दिया। और इस मैच में गाइस मिज ने इतना इंटरफेरेंस किया, इतना इंटरफेरेंस किया, मतलब ऑस्टिन थ्योरी ने रोल अप के सहारे से इस मैच में विक्ट्री ले रही है और la knight इस मैच में हार चुके हैं। मतलब यार la knight को इतना तगड़ा पॉप मिल रहा है और फिर भी उनको ऐसे हरवा रहे हैं। तो शायद से मिज की और la knight की स्टोरी को और ज़्यादा मतलब इंटेंस बनाने के लिए होगा, क्योंकि पे बैक में इनका मैच होना ही होना है। तो गाइज इसके बाद आता है women's tag team match, Bianca Belair Charlotte Flair versus Damage Control. ये मैच गाइज इतना लेंथी था, इतना लेंथी था, मतलब ये मैच लेंथी ज़्यादा था और इसमें मूव्स कम थे बहुत। तो इस मैच में यार उसने बियांका ब्लेयर ने बेली को पिन कर दिया, और गाइस बेली के पता नहीं कैसी बुकिंग कर रही है wwe, देख के बड़ा अजीब सा लगता है, क्योंकि लॉन्गेस्ट ट्रेनिंग चैंपियन है यार बेली, और फिर भी उनके साथ ऐसा कुछ हो रहा है। और guys back stage Damage Control ने बदला ले लिया, बियांका ब्लेयर के पैर पे इतने स्टील चेयर मारे, इतने स्टील चेयर मारे, ऐसा लग रहा है उनका पैर ही टूट गया है। इसके बाद आता है स्ट्रीट प्रॉफिट वर्सेस ओसी। और ओसी का यार है ना, आप एक ही मूवमेंट बता दो जब से वो उन्होंने रिटर्न किया है, एक ही मूवमेंट बता दो कि उन्होंने कोई अच्छा मैच डिलीवर किया है अब तक, उनकी बुकिंग सही हुई है। मतलब यार इस मैच में भी स्ट्रीट प्रॉफिट ने पिन कर दिया है ओसी को और विनर बन चुके हैं, क्योंकि उनका हील टर्न हुआ अभी। और गाइस विन होने के बाद बॉबी लैशली आ जाते हैं उनका हैंड रेज करने के लिए। अब मेरे को लगता है जैसे ब्लड लाइन है वैसे इनका भी कुछ सीन होने वाला है स्ट्रीट प्रॉफिट का और बॉबी लैशली का। इसके बाद गाइज आता है paul heyman का इंटरव्यू। केला ब्रैक्सटन उनसे पूछते हैं कि jey uso कहाँ पे है और ब्लड लाइन कहाँ पे, क्या वो ब्लड लाइन से चले गए हैं? और paul heyman गाइज भड़क जाते हैं उनके ऊपर। paul heyman कहते हैं कि तुम मेरे से सवाल पूछो LA knight के बारे में, तुम मेरे से सवाल पूछो edge के बारे में, उनके इतने 25 एनिवर्सरी आ चुकी है। तुम मेरे से सवाल पूछो Rey mysterio के बारे में। अगर तुम मेरे से ब्लड लाइन के बारे में पूछना चाहती हो तो मैं तुम्हें कुछ नहीं बताऊंगा। और ये ऐसा कहने के बाद ही उनको एक कॉल आ जाती है और paul heyman दूसरी तरफ मुंह करके उनसे बात कर रहे हैं कॉल पे। और कॉल कट होने के बाद वो कहते हैं कि अगले हफ्ते jey uso आने वाले हैं Smackdown पर। और ना तो Roman reigns का कुछ पता है, ना jey uso का पता है और ना सोलो सिकोवा का पता है। बस jey uso आने वाले अगले हफ्ते Smackdown पर। और इसके बाद गाइज आता है main event of SmackDown, Edge versus sheamus का मैच, जिसकी बहुत ही ज़्यादा हाइप थी। बंदे कह रहे थे edge का रिटायरमेंट मैच हो सकता है। मैंने वीडियो में भी बोला था, अगर आपने पिछली दो वीडियो मेरी देखी उसमें मैंने बताया था कि edge का ही रिटायरमेंट मैच हो सकता है। ऑफिशियली भी edge ने ऐसा बोला था। गाइज इस मैच में मतलब इतना इंटेंस मूव है भाई, इतने इंटेंस मैच है ये। sheamus ने है ना 20 से 30 तो अपने बिट्स ओवर आर्म मारे हैं edge को, मतलब छाती में जो मुक्के बजाते हैं ना गाइज, मतलब इतने मुक्के मारे उन्होंने छाती में, इतने मुक्के मारे भाई, तोड़ दिया edge की छाती। मतलब ऐसा लग रहा है उनको तो उत्थू ही चढ़ गया वो एक बार, तो ऐसा लग रहा था, समझ रहे हो उत्थू का मतलब क्या होता है। इसके बाद गाइज sheamus ने ब्रोक किक भी मारी edge को, और फिर भी गाइज edge ने किक आउट कर दिया भाई इस मैच में। मतलब इतने गूस बम्स आ रहे थे देखते देखते। और फिर edge ने स्पीयर लगा दिया sheamus को, और sheamus ने भी किक आउट कर दिया। मतलब देख रहे हो ये मैच है ना पेपर व्यू में होना चाहिए था, फिर किक आउट कर दिया। फिर edge ने एक, एक और तगड़ा स्पीयर मारा गाइस, और sheamus का खेल खत्म हो गया। और एक भी प्रोमो कट नहीं करा edge ने लाइव में। बाकी गाइस Smackdown के ऑफ एयर जाने के बाद क्या हुआ इसकी वीडियो भी गाइस थोड़ी देर में आ जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लो उस वीडियो को देखने के लिए। बाकी मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।